पॉल्वुट की गलियारों में हमेशा ही चर्चा का विश्य बने रहती हैं पॉपुलर कपल एश्वर राय बच्चन और अविश्येग बच्चन ये प्यारा सा कपल हमेशा ही अपनी खुबसुरत बॉंडिंग के जरिये फैंस का ध्यान अपनी और खीचे लेता है जहां भी जाते हैं सेंटर ओफ अट्रेक्शन बन ही जाते हैं वहीं शादी की इतने सालों बाद भी दोनों का प्यार बरकरार है एक दूसरे पर भरकूर प्यार लुटाते हुए नजर आते हैं और आज के समय में अपनी लाडली बेटी अराध्या बच्चन के साथ बेहद आलिशान जिंदिगी भी बिता रहे हैं जहां एक और अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर चर्चा का विश्या बने रहते हैं वहीं दूसरी ही और अपनी प्रोफेशनल लाइफ को लेकर भी एश्वयर्या और अभिशेक रियल लाइफ में अपनी कैमिस्ट्री के जरीए फैंस का ध्यान अपनी और खीच लेते हैं तो और आठ फिल्मों के जरिये फैंस के दिलों पर जम कर राज भी किया है दोनों की कई फिल्में हिट साबित हुई है ऐसे में फैंस बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं एक पर फिर से इस पॉपुलर जोडी को देखने के लिए बड़े परदे पर सो फ्रेंड्स जानकर इक लिए आपको बता दें कि हाल ही में अभिशेक बचन ने अपनी इच्छा जाहिर की है अभिशेक ने एक बार फिर से अपनी पतनी और पॉपुलर एक्टरस एश्वरा के साथ काम करने की खुआहिश जताई है अभिशेक ने कहा है कि मुझे एश्वरा के साथ काम करने में हमेशा खुशी होती है वह मेरी पसंदिदा कोई स्टार है मुझे उम्मीद है कि हम जलदी ही एक साथ फिर से काम करेंगे और इस तरह से अभिशेक ने ये गुड न्यूस दी है अपनी पतनी के साथ काम करने को लेकर अपने फैंस को वेल इन दिनों अभिशेक बच्चन लगातार चर्चाओं में बने हुए हैं अपनी वैप सीरीज के चलते इसे साल अभिशेक ने डिजिटल की दुनिया में कदम रखा और ब्रीट इंटू दा सैडो के जरीए धमाल मचा कर रख दिया वहीं एश्वर याल लंबे समय से परदे से दूरी बनाई हुई हैं ऐसे में देखना दिल्चस्प होने वाला है कि ये प्यारी से जोड़ी जब बड़े परदे पर फिर से साथ में नजर आएगी तो वाकई में फिर से कमाल करके दिखाने वाली है हमारे इस खास रिपोर्ट में इतना ही तक तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूज